Hello Friends, My Girl and I, 2005 की मुवी आज में आपको एक्स्प्रेन करने वाला हूँ ये एक रोमेंटिक कोरियन मुवी है इस मुवी में इटर्नल लव और डेथ इस सब्जेक को उन्होंने छुआ है तो जलिए डारेक्ली शुरू करते है इस मुवी के जो कैरेक्टर से इनके नाम हम के और क्रीम रखेंगे यानि की हिरो का नाम के और हिरो इनका नाम क्रीम हम रखेंगे मुवी स्टार्ट होती है और बहुत ही अच्छा सा हमें टाउन दिखता है यह बहुत ब्यूटिफुल टाउन होता है और वहाँ कुछ हमें फ्रेंड्स दिखते हैं यह शोर पर आकर वहाँ के होटेल में मज़ा कर रहे होते हैं सीफोर्ड खा रहे होते हैं बहुत सारे टाइम बात वो अपने गाव वापस आये हैं और यहां का जो सब है वो enjoy कर रहे होते हैं यहां वो अपने फ्रेंड के बारे में बोलते हैं कि के यहां क्यों नहीं आया तो एक फ्रेंड बोलता है कि तुमारी फर्स गर्ल्फ में यहां मर चुकी थी तो वो मोन कर रहा होता है के भी हमें एक हिल पर दिखता है क्रीम की बहुत सारी यादे इस शहर से जुढ़ी होती है वो वह वह से जीरा होता है तोड़ी देर बाद के फिर अपने फ्रेंड से मिलता है वो सब फ्रेंड एक लाइट हाउस तक जाते है वहाँ जाकर उनमें का एक जो फ्रेंड होता है वो सी की उपर दिखता है वहाँ जाकर वो चिलाता है कि क्रीम प्लीज मेरे फ्रेंड को जाने दो तुमने मेरे फ्रेंड को जकर रखा है और ये भी सच होता है क्योंकि हमेशा क्रीम की बार में सोचता रहता है केको इसी को देखकर भी एक चीज याद आती है फिर मूवी हमारी flashback में चलती है और हमें एक scene दिखता है जिसमें क्रीम केको पानी से बचा रही होती है के पानी में डूब रहा होता है और वहाँ क्रिम का जो पेजर होता है वो भी गिर जाता है के बेहोश होता है वो उसे शोर तक लाकर देती है और वही छोट जाती है जब के होश में आता है तो उसके फ्रेंड उसके आसपस होते है उसके फ्रेंड को पता नहीं होता कि के डूब चुका था क्रिम ने उसे बचाया है ये भी होने पता नहीं है नेक्सिन में हम देखते है कि के स्कूल से अपने ग्रैन डाइट किया आता है उसके जो ग्रैन डाइट होते है ये जो लोग मरते हैं उनके लिए सामान का उनका एक शॉप होता है उसके granddad बहुत ही cool होते है वो हमेशा उसे beer वगरा पिलाते है और बहुत अच्छे से बाते को करते है K और उसके granddad window तक आते है और K बोलता है कितना killer weather है तो उसके granddad बोलते है कि ऐसा मत बोलो क्योंकि ये date का सामान सेल करने वाले shop होती है K और उसके granddad के बहुत अच्छे से bonding होती है नेकसिन में हम देखते है कि K स्कूल में होता है और lecture कर रहा होता है तब एक क्रीम उसके पास देखती है कि के पास उसके friends होते है तो एक friend उसे बोलता है कि क्रीम मुझे देख रही है मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक week के पहले मुझे propose कर देगी केको भी ऐसाच लग जाता है जब एक lecture खतम हो जाता है तब क्रीम और के एक दूसरे से टगरा जाती है क्रीम उसके रस्ते में होती है और वो उसे जाने नहीं दे रही होती है कि जब वहाँ से निकल रहा होता है तो क्रीम उसे पुछते है कि मेरे लिए कोरो की बाय करो वो उसे इंडरेक्ली डेट के लिए पूछ रही होती है वो बुछता है कि क्यूँ वो अलती है कि ऐसे ही योरो कहती है कि अगर तुम मेरे लिए Kobe by करोगे तो हमारे लिए kot विल में सब awkward हो जाएगा यानि कि सब बच्चे इन्हें देखेंगे इसलिए वे बोल रही होती है कि उसके लिए by भी करता है और ऐसा होता है सब उन्हें देखने हैं एक का जो friend था जिसको लग रहा था कि क्रीम उसे देख रही है वो बहुत ही जेलस हो जाता है वो कहता है कि उसमें जैसा क्या है जो मुझे नहीं और ये बहुत ही चीट जाता है और रोने लग जाता है वो उसे कहता है कि एक लड़का है जो उसे पैर करता है वो तुमें अब मारेगा और फिर नेक सिन में हम देखते है वो बहुत ही बड़ा बच्चा होता है वो के को घेर लेता है उसे पूछ रहा होता है कि क्या तुम उसे डेट कर रहे हो उसे धमकी दे रहा होता है तब भी वहाँ क्रीम आ जाती है और फिर उसे डेट के लिए बूला लेती है ये सुनकर वोलट का और भी ज्ञादा गुस्सा हो जाता है फिर के और करीम वहाँ से साइकल पर भाग लेते है फिर करीम और के दोनों अपने साइकल पर लाइट हाऊस पे आ चाते है वहाँ का जो शोरत है वहाँ बैठते हैं वहाँ बैठने के बाद क्रीम के से पुछते हैं तुम सौकर केल देते हैं उसका क्या हुआ ये दोनों जो होते हैं ये बच्पन से एक दूसरे को जानते हैं पर उसके बाद उन्हें जादा बात नहीं की होती इसलिए उन में ज़रा distance maintain हो जाता है के भी कहता है कि तुम्हें अपने grandfather की या रहती थी उसके grandfather का house केक्या house से बहुत ही पास होता है फिर वो बाते करने लग जाते है और फिर वो कहता है कि तुम्हारा नाम का meaning life है कि Korean नाम है तो इनका meaning अलग होता है फिर वो केको कहती है कि तुम्हारे नाम में भी excellence यह meaning है वो फिर उसे कहती है कि तुम्हें मुझे एक beeper पायक कर देना है क्योंकि तुम्हारी वज़े से ही मेरा beeper चला गया है केको पता नहीं चलता कि यह क्या भोल रही है क्रिम उसे फिर loud house पर लेकर आती है और वो sunset देखते है केका fans rate हो जाता है तो वो उसे पूछती है तो वो कहता है कि इस time में हमेशा हो जाता है के उसका नाम C पे पुकारता है वो कहता है कि मुझे ऐसे ही लगा कि मुझे पुकारना चाहिए के फिर क्रिम से पुछता है कि हम तो एक दूसरे को बहुत ही दिनों से जानते है तो तुम अचानक मुझसे smile करने लगए मुझसे बाते करने लगए ऐसा क्यू है वो उसे कुछ भी नहीं बताती जब रात होती है तो के अपने मदर से पुछता है वो कहता है कि मुझे बीपर चाहिए वो उसके मदर को बीपर क्या होता है ये भी पता नहीं होता और उसे ना कर देती है के की सिस्टर उसे चिड़ाती है कि तुम अब डेट कर रहे हो जब इनका क्लास चल रहा होता है वहाँ भी एक रोमेंटिक कवीता चल रही होती है जब एक खतम होता है जो दोनों एंगाउट करती है रात होती है तो क्रीम के घर केव छोड़ने उसे आता है क्रीम उसे अपना नंबर दे देती है के कहता है कि तुम्हारा पेजर तो डिस्टॉय हो चुका है तो ये नंबर किस खाम का वो कहती है कि तुम वहाँ मैसेज छोड़ सकती हो और जो लैंड लैन होती है वहाँ से वो सुन सकती है इस तरह से वो अप मैसेज़ेस में बात करने वाले होती है क्रीम जब क्रीम को छोड़ देता है तब क्रीम के फादर को दीख जाता है नहीं बना है वो फिर क्रिम का जो मैसेज़ होते हैं तो क्यों उस क्यों कोındा हूँ यह जो मैसेज के रहा होता है इसमें करीम का मैसेज होता है realised मन हो जाओंगे मुझे बहुत ही करेज लगा अगर मुझे तुमसे बात ही करनी थी विकेम क्राती हम क्रृष यह बहुत है उसे बहुत ही पसंद करता है कि अपने क्लास्रूम में होता है और उसे एक टीचर आकर बोल दी है कि तुम्हारे grandfather मत चुके है तुम्हें वहाँ जाना पड़ेगा कि बहुत हैं डिस्टरब हो जाता है और भागते भागते वहाँ आता है वह जब वहाँ आता है तो उसके grandfather जिन्दा होते है कि पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया उसके grandfather कहते है कितना मौसम अच्छा है तो मैं आकेला थोड़ी पीर पीश सकता हूँ तो इसी वज़े से उसके grandfather ने उसे बुला होता है के के grandfather को पता चल जाता है कि के का अब जारा mood change है वह प्यार में ऐसा उसे लग रहा होता है तो ये भी उसे वह पूछ लेते है तब ही वहाँ क्रीम आ जाती है फिर क्रीम की age उसके grandfather पूछते है तो कहते हैं कि 19 साल की में हूँ फिर उसे 19 बार गोल-गोल खुमने के लिए कहते है ये एक superstition के के grandfather की होती है भूतों से वह बची रहे इसलिए वह उसे करने के लिए कहते है जब के और क्रीम दोनों बैठते है तब के के grandfather उन्हें अपने law story कहते है वो कहते है कि तुमारी जो grand mother थी उसके पहले भी मैंने प्यार किया था के believe नहीं करता और फिर उसके grandfather ये story सुनाते है वो कहते है कि एक औरस से में बहुत ही प्यार करता था हम दोनों की जो family थी इसके खिलाफ थी फिर इस flashback के scene में हम देखते है कि के grandfather और वो लड़की ये दोनों station पर है के grandfather जोते है वो सेना में भरती हो रहे होते है और फिर वो उसे मिल कर जा रहे होते है वो उसे अपना name badge जोता है वो उसके हाथ में देते थे वो कहते हैं कि please मेरे लिए wait करो वो भी कहते हैं कि जिन्दा वापस आजाओ यहाँ वो दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते है के grandfather बोलते है कि जब मैं service से वापस आया तो मेरे लिए कोई भी wait नहीं कर रहा था उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है के grandfather के पास उस लड़की की अभी भी photo होती है और उसी shop में वो हमेशा रखते है अब ग्रेगी grandfather बूटे हो चुके है पर फिर भी हो उससे प्यार करते है बहुत सारों का यह प्यार है फिर किये के लिए message सोटती है वो कहती है ग्रेगी grandfather ने तुमारे जो भी कहा है यह तुमारे लिए upsetting हो सकता है पर मैं इसे perfectly understand करती हूँ के कहता है कि मैं भी इसे understand करता हूँ मुझे लागता है कि जो भी हुआ वो सही हुआ फिर यह नहीं होता तो मैं bond नहीं हो पाता और हम दोनों नहीं मिलते तो इसलिए उसे अच्छा लग रहा होता है के क्रीम और उसका एक friend होता है यह सब school में होते तो इस discuss हो कर रहे होते है तब इस teacher उन्हें डाटता है और उन्हें सजा देता है उसके एक friend को वो बाहर बेज़ देता है फिर भी के और क्रीम बाते ही करने लग जाते है तो इन्हें भी यह classroom से निकाल देते है जबके और क्रीम ground पर होते है तो वो discuss कर रहे होते है क्रीम जो होती है यह after life में believe करती है कि इस पर believe नहीं करता है वो कहता है कि वो idiot होंगे जो after life में believe करते होंगे इसमें इनकी ज़रा fight हो जाती है और एक दूसरे से बात नहीं कर रहे होते है इसके बाद classroom में कि एका जो friend था उसके साथ cream बात कर रही है यह हमें दिखता है कि इस पर बहुत ही चीर जाता है उसके हाथ में एक fork होता है और उस fork के साथ वो उसके पीछे भागता है उसका friend भी डर जाता है और भाग जाता है कि अपने bicycle से घर जाता होग दिखता है और वहाँ क्रीम भी होती है उसके साथ कौरोगी खाना चाहती है उसके हाथ में होता है, उसे लखता है क्यों रूकेगा और उनका फेसे बैच जब हो जाएगा पर वो चला जाता है क्रीम फिर उसे मैसेज़ देती यह कहती है कि तुम्हारा चो फ्रेंड था वो सिर्फ मुझसे एक मैट का प्रावलम सॉल करवाना चाहता था तुम्हें जेलस होने के कोई भी ज़रूरत नहीं थी तुम अगर इतने चोटी सी बात पर जेलस हो जाओगे तो पचास साल या उससे भी ज़्यादा मुझसे कैसे बैर करोगे के फिर उसके ग्रैंडाट के पास आता है वो से बोलता है तुम्हें क्या ज़रूरत थी उससे कुछ भी बताने की वो से पूछता है कि क्या फिर तुम उससे कभी मिले उसके ग्रैंडाट कहते है कि उसके जब पती मर गय थे तब मैं वहाँ कया था हमने एक दूसरे को देखा था पर हम एक दूसरे से कुछ बात नहीं कर पाए केको बुरा लगता है कि क्रीम के घर जाता है वह एक छोटा सा पत्तर लेता है और वो खिड़की पर डालकर क्रीम को बाहर बुलाने वाला होता है पर ये पत्थर जरह बड़ा होता है और इससे उसकी खिड़की तूट जाती है वो आसे भाग जाता है ये फिर क्रिम के लिए मैसेज चोड़ता है वो कहता है कि मेरे ग्रैंड डैट और मेरे ग्रैंड मदर ये दोनों एक दूसरे से मिलना ये एक destiny थी हर आपमी की एक destiny होती है मेरे मदर फादर मिलना ये भी destiny थी मुझे तुम्हारी destiny बनना है फिर इन दोनों का patch up हो गया है ये हमें दिखता है ये दोनों hangout करते हैं बहुत सारी fun जी से एक साथ करते हैं ये के लिए hall वेगरा प्रिपेर करते हैं ये fog island है वहाँ एक magical rock है जहाँ पर सब लोगों की fishes complete हो जाती है अपना partner उन्हें मिल जाता है तो यहाँ फिर cake हो जाना होता है ये सब friends ने plan किया होता है और उसके friend की girlfriend वेगरा सब वहाँ जाने वाले होते हैं वो cream को भी इसलिए पूछता है cream भी permission लेकर इसके लिए हाँ कर देती है जब ये दीन आता है जब वो fog island में जाने वाले होते है तब वहाँ उसके friend call कर कर बताते है कि हम नहीं आने वाले यहाँ रात भर उन्हें रुखना होता है तो cream उसे कहती है कि तुमारा ये setup था के डर जाता है कि एको लगता है कि अपसे टोच चुकी है पर cream को और और भी अच्छा लगता है वो अब अकेले ही यहाँ जाते है fog island पे जाकर वो swimming करते है बहुत अच्छे से वहाँ व्यूज होते है ये वो देखते है बहुत ही अच्छा जाता है तो एक हिल पर आते है ये दोनों एक wish कर रहे होते है वो एक दूसरे से पुछते है कि तुमने क्या wish क्या है वो दोनों फिर decide करते है कि वो एक की साथ एक दूसरे की wish बोलेंगे एक दूसरे की मुँझ से एक ही बात आती है वो होती है कि इसी तरह का हर दिन हो वो फिर एक जगा रुखते है वहा कि जो लेडी होती है वो blind होती है पुरोज सुद सुन सकती है उसे इन्होंने बताया होता है कि यह husband और wife है यह दोनों balcony में होते है और वहाँ rain आने लग जाती है के फिर क्रिम को एक स्टोई सुनाता है, वो कहता है कि जब मैं छोटा था, हमारे घर पर एक ओल लेडी आती थी, उसने मुझे सवाल पूचा था, की रेन कैसे गिरती है, ये ड्रॉप्स में गिरती है, या थ्रेड की तरह धागे में गिरती है, मैं कभी भी इस सवाल का नहीं आ रही होती, क्रिम सीखे यहाँ बैठे हुए होती है, कि ये भी उसके साथ आकर बैठ जाता है, तो उसे कहती है, कि ये जो टॉर्णेड होता है, इसके बीच में कभी भी बारिश नहीं आती, ये कहता है कि ये कितना ब्यूटिफुल है, इसकी possibility कितनी कम है, पर फिर हम मिले हैं वो कहता है कि मुझे आप तुम्हारे लिए जीना है तुम्हारे लिए रोना चाहता हूँ हसना भी तुम्हारे लिए चाहता हूँ जीना भी तुम्हारे लिए चाहता हूँ क्रिम उसके उनिवर्स का सेंटर बन जाए ऐसा उसे लग रहा होता है क्रिम भी कहती है कि क्रिम के फादर क्रिम को लेने के लिए आते है और के को मार कर चले जाते है क्रिम फिर हॉस्पिटल में एड्मिंट होती है तो के उसे मिलने के लिए आता है उसे चीरब करने के लिए प्रिटेंड करता है कि वो प्रिंसेस है और ये प्रिंसेस जो उसे ब्लड ओफर कर रहा है क्रिम फिर पॉइंट करती है तो क्रिम के फादर वही बेटे होते है कि डर जाता है और बोलता है कि मेरे grandfather भी यही practice करते है और वहाँ से भाग कर चला साता है कि और cream फिर एक दूसरे को message देते है और उन्हें क्या-क्या चीज़े बहुत ही अच्छे लगती है वो कहते है कि कहता है कि मुझे sky person है मुझे sunset person है बहुत सारी चीज़े वो बोल रहे हो तो अपने room में नहीं होती वो nurses से पुछता है कि वो कहा गई है nurses बोलती है कि वो भाग गई है कि यह बहुत दिस्टरब हो जाता है और फिर हार कर वो अपने granddad के हाता है वो वही होती है वो से पुछता है कि मुझे ऐसा देख कर क्या तुम्हें मजा आ रहा है वो उस पर च दिया था यह जो होती है उसके प्रेमिका की बेटी होती है वो से कहती है कि उसने मुझे जैसे बताया था तुम वैसे हो यानि कि वो लड़की उसे कभी भूली नहीं थी उसके प्रेमिका की लड़की फिर उसे उसके मदर को funeral के ready करने के लिए बोलती है वो कहती कि उसके last wish तुम से वो मिल पाई वो पुछता है कि वो कैसे मरी क्या ही difficult था वो कहять थी कि नहीं कुई भी difficult नहीं था उसे इसमें peace लगता है के के granddad उसके premika से मिलने आते है वो उसे उसके funeral के ready करते है एक cloth में उसे वो wrap कर देते है वो फिर उसके premika से बोलते है यहां पहले मिलना चाहिए था क्यों यह इतना difficult था हमारा मिलना उन्हें बहुत यह regret अब हो रहा होता है वो कहते हैं कि next road में हम फिर से मिलेंगे और हमें कोई भी जुदा नहीं कर पाएगा दूसरे दिन फिर से जब क्रेक क्रीम से मिलने आता है तब उसे content किया होता है उसके पास आसपास plastic होता है वो अब उससे directly भी मिलने ही सकता क्ये क्रीम के father से मिलता है क्रीम के फादर उसे कहते हैं कि बहुत यंग है और यह अब मरने वाली है क्रीम को leukemia होता है blood cancer होता है तो इससे वो मरने वाली होती है के भी इससे deal कर रहा होता है उसके फादर के ऐसे कहते है कि उसके लिए अगर तुम कुछ भी करना चाहो तो वो कर देना जब रात होती है तो के अपने मदर से पुछता है क्या तुम कभी dad को miss करती हो तो उसके मदर कहती है कि हाँ मैं उन्हें miss करती हूँ क्रीम के मन में सवाल होता है कि जब वो मर जाएगे तो उसे कोन याद रखेगा उसका मानना होता है वो कहती है कि उसके friends वगेरा सब उसे याद रखेंगे पर जैसे time pass होता जाएगा उसे भूल जाएगे उसकी family उसके जो सब पास थे वही उसे याद रखेंगे क्रीम के एगो कह रहे होती है जब तक तुम मरोगे मुझे तुम याद रखना कि रोने लग जाता है कि कहता है कि मैं तुम्हें याद नहीं रखूँगा उसे कहता है कि मैं किसी और लड़की के साथ करों के खाऊंगा मैं किसी और लड़की को डेट करूंगा मैं बहुत ही घुश रहूंगा उसे जेलस फिल करवाना चाहता है यानि कि वो ना मरे क्रीम को फिर से आइलन जाना होता है वो क्रीम को उठाता है दोनों गाड़े में बेटते है तो क्रीम उसे कहती है कि मैं तुम्हारे लेट करूंगी जब तुम मरोगे तब हम फिर से एक हो जाएंगे जब वो बोट तक पहुशते है तो वहाँ स्टॉम आ जाता है और यह सब बन हो जाता है क्रीम को बहुत बुरा लगता है वो कहती है कि तुम मेरे लाइफ के सी हो तुम ही मेरा समुन्दर हो मुझे तुम्हें हमेशा हैपी देखना है वो उसे हमेशा खुश रहे ऐसा वो उसे वचन लेती है यही फ्लेश बैक कतम हो जाता है और जब अब के बड़ा हो चुका है वो फिर से उसी आलेंड तक आता है जिस अंधिय औरत के रूम में वो रुके थे वो ही वो आ जाता है उस रूम में जब वो पहुशता है तब उसे के की एक नोटबुक मिलती है उसमें लिखा होता है कि के और में हम दोनों फिर से इस आलेंड में आंगे वहां जो hill होती है वहां बहुत सारे फुलो के plants उसने plan कि होते है वो कहे थें कि मुझे के का reaction देखना है कि उससे कैसा लगेगा के फिर इस hill तक बहुचता है और ये फुलो से भरी बड़ी होती है के फिर से उनका एक लम्हा याद करता है जहाँ पर उन दोनों की मिलने की possibility क्या थी यह वो discuss कर रहे थे एक दोनों को उन दोनों ने I love you कैसे कहा था यह वो याद करता है इन फूलों के बीच में वो चलता है और यही मूवी खतम हो जाती है वो हमेशा उसे याद रखने वाला है तो इस मूवी का जो plus point था यह उसकी views थे बहुत astonishing इसकी views है जो हमें देखने के लिए कभी व्याच्छा लाएगा अगर आपको वक्त मिले तो 100% इस मूवी को देखिए अगर आपको यह मूवी पसन आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और भी मूवीज में लेकर आता रहोंगा तो इसके लिए सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आईकोन भी दबा दीजे यानि कि आपको न्यू मूवीज भी आती रहे हम फिर से मिलेंगे न्यू मूवीज के साथ तब तक के लिए ठैंक यू और आपका खैल रखे